Hello everyone, welcome to my channel code story with Mike. तो हम अपने अरे के प्लेलिस्ट का वीडियो नंबर 80 करने जा रहे हैं और आज के वीडियो में हम दो प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे क्योंकि दोनों बहुत सिमिलर है, है ना। तो पहला क्वेश्चन है लीट कोड नंबर 560 जो कि मीडियम मार्क्ड है, और दूसरा है लीट कोड नंबर 1074 जो कि हार्ड मार्क्ड है, जो कि 566 का ही एक्सटेंडेड वर्जन है, है ना। और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं Leetcode number 560 medium marked है। तो given an array of integer nums and an integer k, return the total number of sub arrays whose sum equals to k। तो सब अरेज देख रहे हो, सब अरेज है जिनका सम के के बराबर हो, सारे काउंट, सारे सब अरेज का काउंट निकालना है, ऐसे कितने हैं। और सब अरे कंटीगुअस होता है, ये आपको पता है, ठीक है। और ये नम्स में ना नेगेटिव एलिमेंट्स भी हो सकते हैं, नेगेटिव नंबर भी हो सकते हैं, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर देखो nums is equal to one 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 है, के is equal to to है, यानी कि टारगेट सम मेरा दो है, राइट। तो कितना सब अरे दिख रहा है आपको? मुझे एक सब अरे पता है कौन सा दिख रहा है, एक सब अरे मुझे ये दिख रहा है, इसका सम देखो दो है। एक सब अरे मुझे ये दिख रहा है, इसका सम देखो दो है। इसके अलावा और कोई सब अरे है ही नहीं जिसका सम दो है। तो टोटल कितने काउंट निकले? दो सब अरेज हैं, ओके। अब इसका देखते हैं, ये काफ़ी अच्छा है ये एग्जाम्पल, ये कितने सब अरेज है जिनका सम ये ज़ीरो के बराबर है। देखते हैं, पहला मुझे दिख रहा है वन कॉमा माइनस वन, ठीक है, तो क्योंकि देखो वन कॉमा माइनस वन का सम जो है वो ज़ीरो है। दूसरा मुझे दिख रहा है माइनस वन, सॉरी दूसरा मुझे दिख रहा है one minus one comma zero, क्योंकि देखो इस, इसका पूरे का सम ज़ीरो है, राइट। एक और मुझे क्या दिख रहा है ज़ीरो, और क्या इसका सम ज़ीरो है। तो ऐसे तीन सब अरेज हैं, है ना, जिनका सम ज़ीरो है, तो इसीलिए इसका आंसर देखो तीन है। तो यार सबसे पहले तो ब्रूट फोर्स पर आएंगे। ब्रूट फोर्स आपको पता होना चाहिए, तो ब्रूट फोर्स बहुत सिंपल है। कितने ऐसे सब अरेज हैं जिनका सम टारगेट के बराबर है, आप पहले सारे सब अरेज निकाल लो, find all the sub arrays, ठीक है। और उसके बाद सब अरे का, सारे सब अरे का सम निकाल लेना कि सम एंड निकालो और देख लो कि उसका सम टारगेट के बराबर है कि नहीं, और काउंट करते चलो। बहुत सिंपल है। तो इसका कोड भी बहुत सिंपल होगा, खुद सोचो, एक अरे है, आपको सारे पॉसिबल सब अरेज निक-, निकालने हैं। तो देखो बहुत सारे सब अरेज हो सकते हैं ना, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, फिर बीच वाला भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, तो पॉसिबिलिटी बहुत सारे हैं, ठीक है। तो देखो जो भी आप सब अरे लोगे उसका स्टार्टिंग पॉइंट ये भी हो सकता है, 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 ये भी हो सकता है। और जो भी आप सब अरे लोगे उसका एंडिंग पॉइंट ये भी हो सकता है, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी हो सकता है, राइट। क्योंकि देखो अगर ये स्टार्ट पॉइंट है और मान लेते हैं एंडिंग पॉइंट भी यही है तो ये सब अरे मिल जाएगा। और अगर मान लेते हैं एंडिंग पॉइंट ये होता तो ये वाला सब अरे मिल जाता। मान लेते हैं एंडिंग पॉइंट अगर ये होता तो ये सब अरे मिल जाता। तो देखो फिर उसके बाद पॉसिबिलिटी क्या है कि हो सकता है स्टार्ट ये होता और एंडिंग पॉइंट ये होता आपका, है ना। फिर हो सकता है एंडिंग पॉइंट ये होता, फिर हो सकता है एंडिंग पॉइंट ये होता। तो स्टार्टिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट के पॉसिबिलिटीज़ हैं, क्या क्या हो सकते हैं। तो बहुत सिंपल है, देखो स्टार्टिंग पॉइंट या तो ज़ीरो हो सकता है या तो ये एन माइनस वन तक हो सकता है, right, S less than equal to N minus one, ठीक है, एस प्लस प्लस, ठीक है। और एंडिंग पॉइंट क्या क्या हो सकता है, अगर स्टार्ट मान लेते ये है तो एंडिंग भी यही से स्टार्ट हो सकता है, फिर एंडिंग आगे आगे बढ़ते चला जाएगा, राइट। तो वही मैं बोल रहा हूँ, हर स्टार्ट के लिए अलग अलग एंडिंग पॉइंट हो सकती है। For is equal E is equal to इसी स्टार्टिंग पॉइंट से स्टार्ट करेंगे और ई भी less than equal to N minus one तक जा सकता है, राइट, ई प्लस प्लस। तो अल-, हर पॉसिबल स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट देखो हम लोग यहाँ से निकाल लेंगे, राइट, है ना, हर पॉसिबल स्टार्टिंग एंडिंग पॉइंट यहाँ से निकल जाएगा। फिर जो भी अरे होगा हमारा हम उसका सम निकाल देंगे। For int I is equal to starting point S है और I less than equal to ending point E है, आई प्लस प्लस, ठीक है। और यहाँ पर sum is equal to zero और sum plus is equal to जो भी मेरा नम्स है, नम्स ऑफ जो भी मेरा आई, आई एथ एलिमेंट है, निकालते रहेंगे। लास्ट में चेक कर लेंगे कि अगर sum is equal to is equal to target निकला तो आंसर को प्लस प्लस कर देंगे कि एक सब अरे मिल चुका है, ठीक है। तो ये मेरा सिंपल सा ब्रूट फोर्स वाला तरीका हो गया कि मैंने सारे सब अरेज निकाले यहाँ से और उनका सम निकाला और देखा कि वो टारगेट के बराबर है कि नहीं। यही दो स्टेप हमने किया, ये ब्रूट फोर्स हो गया, ठीक है। बट ऑब्वियस सी बात है ब्रूट फोर्स तो काम करेगा नहीं, मतलब टा-, टाइम लिमिट एक्सीड दे देगा, है ना, बड़े test cases में। तो हमें सोचना है ऑप्टिमल अप्रोच के बारे में। तो ऑप्टिमल अप्रोच का पहले intuition समझते हैं, ठीक है। तो देखो ऑप्टिमल अप्रोच का सबसे पहले intuition समझो अच्छे से। जैसे मान लेते हैं ये आपका अरे है और आपका टारगेट है थ्री, ठीक है। तो अच्छा एक बात बताओ, अगर ये अब एक काम करो, ये देखो यहाँ से यहाँ तक का क्यूमुलेटिव सम निकालो, चार एक पाँच एक छः दो आठ आया, यहाँ तक का सम आठ है, क्यूमुलेटिव सम की बात कर रहा हूँ। और यहाँ से यहाँ तक का सम देखो पाँच है ना, तो एक और चार पाँच हो गया। तो आप खुद बताओ यार, इतने तक का सम आठ है और इतने तक का, इतने तक का सम पाँच है, इसका मतलब क्या रहा होगा कि पक्का यहाँ बीच में, ये जो बीच वाला एरिया ना, इसका पक्का सम तीन रहा होगा, तभी तो पाँच प्लस तीन बन के एट बना होगा। समझ गए, यही इसका intuition है, ठीक है। तो इसका मतलब पक्का यहाँ पर का सम तीन रहा होगा। तो ये पता है कैसे ये वाला हम चेक करेंगे, देखो ध्यान दो, मैं जैसे ही यहाँ पर मेरा सम आठ होगा ना, तो आप खुद सोचो, आ, आठ होगा और मेरा टारगेट सम तीन है, राइट, टारगेट सम मेरा तीन है, तो आठ माइनस तीन पाँच होता है। तो मैं पूछूँगा कि कहीं पर पाँच था क्या पहले, तो मैं बोलूँगा यस पाँच ना यहाँ तक था, इधर तक का सम पाँच था। तो मैंने, मुझे कहीं स्टोर करना पड़ेगा कि हाँ भाई पाँच जो है क्यूमुलेटिव सम मुझे मिला था पास्ट में, एक मिला था, ठीक है। तो मैं बोलूँगा कि अच्छा ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ कि अगर पाँच कहीं पहले रहा होगा और अभी मैं एट पर आ चुका हूँ मेरा क्यूमुलेटिव सम, तो पक्का बीच में सम जो है तीन रहा होगा, ये रहा वो तीन, राइट। इसका मतलब हमें एक सबरे मिल गया है जिसका टारगेट सम तीन के बराबर है। तो एक चीज़ तो क्लियर हो गया कि हमें मैप की ज़रूरत पड़ेगी, राइट, कि पास्ट में हमने क्या क्यूमुलेटिव सम्स देखे हैं वो हमें मैप में स्टोर करना पड़ेगा, ठीक है। और ये बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, आई एम श्योर आपने में से कई लोगों ने ये बना रखा होगा इस क्वेश्चन को, ठीक है। और ये मैप वाला क्वेश्चन बहुत आता है जनरली, ठीक है। ये cumulative sum topic, cumulative sum based topic में ये क्वेश्चन फॉल करता है, ठीक है। तो ठीक है, सेम तरीके से चलते हैं, देखते हैं हमारा आंसर आता है कि नहीं, ठीक है। तो अभी देखो स्टार्टिंग में मेरा क्यूमुलेटिव सम ज़ीरो है, ठीक है, और यहाँ पर अभी मैं आया तो मेरा क्यूमुलेटिव सम वन हो गया, ठीक है। क्या अब वन हो गया, वन माइनस थ्री, थ्री मेरा टारगेट सम है, ठीक है, कितना हुआ माइनस टू। तो मैं पूछ रहा हूँ कि माइनस टू हमने पास्ट में कभी देखा था क्या? माइनस टू नहीं, पास्ट में हमने कभी माइनस टू नहीं देखा है, क्योंकि अगर माइनस टू पास्ट में देखा होता, उसमें और तीन मेरा सम जुड़ जाता, तभी तो मैं वन में आता, और अभी मैं वन में हूँ, बट ऐसा मैंने पास्ट में माइनस टू नहीं देखा है कभी, ठीक है। कोई बात नहीं, अगर नहीं देखा है तो इग्नोर करो इसको, और मैप में ये इन्फॉर्मेशन डाल दो कि मैंने क्यूमुलेटिव सम वन देख रखा है, ठीक है, उसका काउंट वन है, ठीक है। अब यहाँ पर जब मैं आया तो मेरा क्यूमुलेटिव सम पाँच हो गया, ठीक है। अब देखो पाँच हो गया तो मैंने पाँच माइनस टारगेट क्या है तीन है, बचा दो। तो मैं पूछूंगा कहीं पर मैंने पास्ट में दो देखा है सम, क्यूमुलेटिव सम नहीं देखा है, है ना। क्यों? क्योंकि मैं, मैं ऐसा क्यों ढूंढ रहा हूँ, क्योंकि पास्ट में अगर कभी मुझे सम दो मिला होता और अभी मैं पाँच में हूँ, सोचो अभी मैं पाँच में हूँ, तो मतलब पक्का बीच में तीन मिला होगा मुझे, राइट। बट ऐसा है ही नहीं, मुझे दो मिला ही नहीं पास्ट में कभी, तो कोई बात नहीं, आ, मैं पाँच को अभी डाल देता हूँ कि पाँच क्यूमुलेटिव सम मुझे मिला था, इसका काउंट वन है, पाँच एक छः हो गया अभी सम, तो ठीक है, छः माइनस तीन कितना हुआ, तीन हुआ, तीन भी मुझे पास्ट में नहीं दिखा है, तो कोई बात नहीं, इसको इग्नोर करते हैं। क्यूमुलेटिव सम अभी मेरा क्या है छः है, उसको मैंने डाल दिया यहाँ पर, ठीक है, ओके। अब देखना छः दो आठ हो गया अब क्यूमुलेटिव सम, ठीक है, आठ माइनस तीन इज इक्वल टू कितना हुआ, पाँच हुआ। तो अब मैं पूछ रहा हूँ कि यार पास्ट में मैंने कभी पाँच देखा है क्यूमुलेटिव सम, तो मैं बोलूँगा हाँ तुमने देखा है पाँच में क्यूमुलेटिव सम, क्योंकि मैप में देखो प्रेजेंट है, वो रहा यहाँ पर है ना, ये रहा है ना, पाँच देखा है। और अभी आप कहाँ पर खड़े हो, आठ पे खड़े हो, मतलब पक्का पाँच के बाद तीन सम जुड़े होंगे, राइट। पाँच पे खड़े थे, मतलब आपने पाँच सम देख रखा है पास्ट में, इतने का सम पाँच है, और अभी आपका आठ आ गया, मतलब पक्का तीन जुड़ा होगा, राइट। ये रहा तीन, वन प्लस टू थ्री, और हमें वही मेरा टारगेट है, ठीक है। तो मतलब एक सबरे पक्का है जिसका सम तीन है, तो रिजल्ट इज इक्वल टू मैंने वन ऐड कर दिया। यहाँ तक क्लियर है।
ओके, ये मेरा हो गया। सिमिलरली आठ प्लस छः चौदह हो गया, है ना। अच्छा, मैं आठ को डाल देता हूँ, आठ का एक मुझे मिला है क्यूमुलेटिव सम, ठीक है। अब आठ छः चौदह हो गया, चौदह माइनस चौदह माइनस तीन कितना होगा, ग्यारह होगा। ग्यारह हमने कभी पास में देखा ही नहीं है, तो कोई बात नहीं, चौदह को डाल दिया मैप में, ख़त्म कहानी। सारे एलिमेंट्स हमने देख लिए और हमें सिर्फ एक ही सब अरे मिला जिसका सम जो है तीन था, ठीक है। तो और यही है क्यूमुलेटिव सम ही इसका intuition है, है ना। मतलब क्यूमुलेटिव सम ही इसका intuition है और इसका intuition बहुत सिंपल है। ये ये कहता है कि अगर आपका सम यहाँ से यहाँ तक का आठ है और यहाँ से यहाँ तक का पाँच है तो पक्का बीच का सम तीन रहा होगा। मैथमेटिकल intuition है, बड़ा सिंपल सा है, ये तो आपको पता ही होगा, राइट। तो हमें बस क्या करना है, क्यूमुलेटिव सम स्टोर करके रखना है कि हमने पास्ट में कभी वो वाला क्यूमुलेटिव सम देखा है कि नहीं। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब एक दो एग्जाम्पल और देखते हैं जो intuition पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, कॉर्नर केसेस भी कवर करेंगे। अब देखो इस एग्जाम्पल पर सेम लॉजिक लगाते हैं, ठीक है। तो स्टार्टिंग में अभी मैं यहाँ हूँ, मेरा क्यूमुलेटिव सम वन मिला मुझे, ठीक है। तो अगर क्यूमुलेटिव सम वन है तो मैं देख लेता हूँ, वन माइनस के की वैल्यू क्या है, जीरो है, इज इक्वल टू वन। क्या मैंने पास्ट में वन देखा है? नहीं, नहीं देखा है, ठीक है, कोई बात नहीं। तो मैंने यहाँ डाल दिया कि मेरा क्यूमुलेटिव सम वन था ना, तो मैंने मैप में डाल दिया, ठीक है। ये मेरा मैप है, ठीक है, ये मेरा क्यूमुलेटिव सम वन था और एक बार मैंने मुझे दिखा है वो, ठीक है। अब आई मेरा यहाँ पर आया, क्यूमुलेटिव सम कितना हो गया, ज़ीरो हो गया, क्योंकि यहाँ वन था और यहाँ पर क्यूमुलेटिव सम ज़ीरो हो गया, right. One plus minus one क्या होता है, ज़ीरो होता है। तो अब देखो ध्यान देना, ज़ीरो होता है, ठीक है। ज़ीरो माइनस के किया मैंने, कितना हो गया, zero minus zero, zero minus zero, zero आ गया। तो क्या ज़ीरो मैंने पास्ट में देखा है? नहीं देखा, क्योंकि मैप में मैंने डाला ही नहीं वैसा कुछ, ठीक है। तो कोई बात नहीं, आ, मेरा क्यूमुलेटिव सम ज़ीरो था, एक बार दिखा है, मैं आगे बढ़ गया, ओके। अब मैं आगे बढ़ गया तो आउट ऑफ बाउंड हो गया और सारा कहानी ख़त्म हो गया, लेकिन आपको आंसर मिला ही नहीं, राइट। तो आपने कुछ मिस कर दिया, राइट, क्योंकि देखो एक सब अरे है जिसका सम जो है के के बराबर है, कौन है वो, ये पूरा का पूरा वन कॉमा माइनस वन, है ना। तो ये कॉर्नर केस है, क्योंकि देखो पूरा सब अरे का सम ही यहाँ पर ज़ीरो है, राइट। तो इसका मतलब क्या हुआ, तो क्या एक बात बताओ, ज़ीरो सब अरे जैसे ही आया, आप खुद सोचो, आपने ये ज़ीरो कभी नहीं देखा था क्या पास्ट में? आपने देखा था बट आपने आपने ध्यान नहीं दिया। याद करो स्टार्टिंग में क्यूमुलेटिव सम जो है भले मेरा ज़ीरो था, है ना, उसके बाद ना यहाँ पर वन हुआ, तो स्टार्टिंग में क्यूमुलेटिव सम ज़ीरो था, उसके बाद वन हुआ, तो एक्चुअली में ज़ीरो हमने देखा है, राइट। तो हम क्या करेंगे ना, मैप में स्टार्टिंग में ही डाल देंगे, ऐसे केसेस को कवर करने के लिए मैप में स्टार्टिंग में ही डाल देंगे, भाई क्यूमुलेटिव सम ज़ीरो तो ऑलरेडी है मेरे पास एक, ये रहा, स्टार्टिंग में तो क्यूमुलेटिव सम ज़ीरो ही है ना, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखो अब ये काम कर जाएगा, है ना, अब ये वाला केस मिस नहीं होगा। देखो मान लेते हैं मैं अभी यहाँ पर हूँ, मेरा क्यूमुलेटिव सम वन है, तो one minus k that is one minus zero is equal to one. One मैंने कभी पास में देखा नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है, तो डाल देते हैं क्यूमुलेटिव सम वन एक बार दिखा है मुझे, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर वन माइनस वन जीरो हो गया मेरा क्यूमुलेटिव सम, तो जीरो माइनस के कितना हो गया, zero minus zero that is zero. तो क्या क्यूमुलेटिव सम जीरो मैंने देखा है पास में? यस देखा है, ये रहा, इस बार मैंने स्टोर कर रखा है, है ना। कितनी बार देखा? एक बार देख रखा है। देखो तो मैंने रिजल्ट में बता दिया कि मुझे एक सब अरे मिल गया है जिसका सम जीरो है और वो ये है, है ना। ठीक है, अब आइए आगे बढ़ा, आउट ऑफ बाउंड हो गया, मेरा आंसर करेक्ट आ गया। यहाँ तक क्लियर है? ये इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल था, ठीक है। तो एक, एक कॉर्नर केस क्या समझ में आ गया कि हमें ये चीज़ पहले से ही एक एंट्री मार के रखनी पड़ेगी, क्योंकि स्टार्टिंग में मेरा क्यूमुलेटिव सम जीरो है, राइट। तो उसको मैं लिख दूंगा कि मैंने एक क्यूमुलेटिव सम जीरो देख रखा है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इस ला, अब एक लास्ट एग्जाम्पल देखते हैं, उसके बाद हम लोग रेडी हो जाएंगे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो अब देखो ये वाला एग्जाम्पल देखो, इससे एक और लास्ट चीज़ क्लियर होगा आपको, उसके बाद हम कोड इसका कर लेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। देखो ये मेरा सब अरे, ये मेरा अरे है और मेरा टारगेट सम जीरो है, ठीक है। तो मैंने क्या बोला था, स्टार्टिंग में ही मेरा क्यूमुलेटिव सम जीरो है, चलो ठीक है क्यूमुलेटिव सम जीरो है, तो मुझे एंट्री शुरू में ही एक कर देनी चाहिए थी कि मैप में जीरो क्यूमुलेटिव सम है, एक बार मैंने देख रखा है। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। अब देखो अब यहाँ पर मैं आया तो मेरा क्यूमुलेटिव सम वन हो गया, तो मैंने देखा one minus zero is equal to one होता है, है ना, वन माइनस के करते थे ना, वन आया, तो क्या वन मैंने पास में देखा है? नहीं, नहीं देखा है, राइट। तो मैंने कोई बात नहीं, नहीं देखा तो रहने दो, इग्नोर मारो उसको। क्यूमुलेटिव सम अभी क्या हो गया, वन हो गया, तो वन को मैंने एक बार देख रखा है, है ना। ये मेरा काउंट है कि कितनी बार मैंने देखा है उसको, ठीक है। अब आए यहाँ पर, अब वन, अब क्यूमुलेटिव सम क्या हो गया, वापस से जीरो हो गया, ठीक है। जीरो माइनस के कितना हो जाएगा, zero minus zero that is zero. तो क्या मैंने पास्ट में क्यूमुलेटिव सम जीरो देखा है? यस देखा है, यहाँ पर देखा था, यहाँ पर, है ना, इधर देखा था ना क्यूमुलेटिव सम। तो इसका मतलब क्या हुआ कि देखो ध्यान से देखो, इसका मतलब हुआ कि इतन यहाँ से यहाँ तक का सम ये रहा जीरो है, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक का भी सम जीरो था। इसका मतलब क्या हुआ कि बीच में जो भी एलिमेंट्स आए उनका सम जीरो रहा होगा, है ना, क्योंकि ये ज़ीरो है, उसमें कुछ हमने जोड़ा तो वापस से ज़ीरो आ गया, मतलब बीच में ज़ीरो ही रहा होगा। Zero plus x, x is equal to zero है तो एक्स क्या होगा, ज़ीरो ही होगा, राइट। और वो एक्स क्या है, वो ये है मेरा, है ना, देख रहे हो। तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक सब अरे है जिसका सम ज़ीरो है। यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है। तो मुझे एक मिल गया, तो अब ज़ीरो मैंने देखा है, कैसे पता चला, इस मैप में मैंने स्टोर कर रखा था, है ना, मैप में मैंने स्टोर कर रखा था, ठीक है। तो मैंने अपने आंसर में, रिजल्ट में वन जोड़ दिया, ठीक है, ध्यान देना वन जोड़ा क्योंकि मुझे एक सब अरे दिखा है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, लेकिन हाँ क्यूमुलेटिव सम कितना आया था, वापस से ज़ीरो आया था, तो मैं क्या करूँगा, इसको प्लस वन कर दूंगा ना, क्योंकि मुझे क्यूमुलेटिव सम ज़ीरो दो बार दिख चुका है अब, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यही है। अब देखो ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब मैं वापस आया यहाँ पर, ज़ीरो दिख गया मुझे फिर से, फिर से मैं वही करूँगा, zero minus k is equal to zero है, हाँ। तो क्या मैंने ये ज़ीरो देखा है पास्ट में? यस देख रखा है, ये रहा, और मैंने दो बार देख रखा है, ठीक है। तो दो बार यहाँ पर ऐड करेंगे, मतलब टू ऐड करेंगे, वन ऐड नहीं करेंगे। जितनी बार देखा है क्यूमुलेटिव सम उतनी बार यहाँ पर ऐड करेंगे। उसका भी रीज़न अभी आपको तुरंत पता चल जाएगा, टेंशन मत लो, ठीक है।
तो ठीक है, मतलब दो ऐड कर दिया मैंने, और अभी क्यूमुलेटिव सम की वैल्यू ज़ीरो आई थी तो एक बार और इसको बढ़ा दिया, इसको तीन कर दिया, ठीक है, फ्यूचर के लिए। तो अब देखो यहाँ पर दो मैंने क्यों ऐड किया था, देखना ध्यान देना बहुत अच्छे से। एक तो मुझे मिल गया वन माइनस वन ज़ीरो, एक पूरा सब अरे ये दिखा था, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। और एक सब अरे मुझे ये खुद दिखा, ये वाला ना, वो है ज़ीरो, है ना, एक सब अरे ये दिखा था, यहाँ तक क्लियर है। और एक तो मैंने यहाँ पर पकड़ ही लिया था वन कॉमा माइनस वन, समझे, यहाँ तक क्लियर हो गया। इसलिए देखो टोटल तीन है इसके सब अरेज जिसका सम ज़ीरो के बराबर है, है ना। इसीलिए जितनी बार मैंने देखा है उस क्यूमुलेट उसके उस सम को पास्ट में उतनी बार ऐड करेंगे, है ना। तो याद करो यहाँ पर टू था ना, तो इसीलिए मैंने टू ऐड किया, देखो यहाँ पर, है ना, टू ऐड किया। और अब क्यूमुलेटिव सम ज़ीरो एक बार और मिला है तो इसको मैंने काउंट बढ़ा दिया, फ्यूचर में और कोई एंट्री आएगी उसके लिए, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यही था। तो अब देखो सेम चीज़ को बस कोड में ही कन्वर्ट करना है, ज़्यादा कुछ है डिटेल नहीं। मैप लेंगे सिंपल सा, है ना, हर एक एलिमेंट पे जाएंगे एक एक करके, ठीक है, क्यूमुलेटिव सम निकालते रहेंगे, ठीक है। क्यूमुलेटिव सम जो भी निकलेगा माइनस के चेक कर लेंगे, अगर ये मैप में है तो उसकी वैल्यू रिजल्ट में ऐड कर देंगे, ठीक है, नहीं है तो छोड़ देंगे, और जो कि मेरा क्यूमुलेटिव सम करंट है उसका मैप में अपडेट करते रहेंगे अकाउंट, ठीक है। क्लियर हो गया। जल्दी से इसको कोड करते हैं, सेम स्टोरी सुनाएंगे सुनाऊंगा अभी कोड करते वक्त। उसके बाद हम लोग आ जाएंगे अपने Leetcode नंबर 1074 में, जो इसी का एडवांस वर्जन है, ओके। तो चलो अब कोड करते हैं बिल्कुल वैसे ही जैसे सिखाया था और ऑप्टिमल वाला तरीका से करेंगे, ठीक है। तो मैंने बोला था कि एक मैप तो हमें लेना ही पड़ेगा, ठीक है। तो मैप ले लेते हैं, अनऑर्डर्ड मैप ले लो, इंट कॉमा इंट, ठीक है, एम पी, है ना, इसका नाम एम पी रख दिया, यहाँ तक क्लियर है। और एक रिजल्ट नाम का वेरिएबल ले लेते हैं, ठीक है। और मैंने आपको पहले ही बोल दिया था कि एम पी में इंसर्ट कर देंगे स्टार्टिंग में ही क्या, कि ज़ीरो क्यूमुलेटिव सम है मेरा, और उसे मुझे एक बार दिख चुका है, क्योंकि याद करो स्टार्टिंग में मेरा क्यूमुलेटिव सम जो होगा वो ज़ीरो होगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, ओके। अब मुझे बस कुछ नहीं करना, int i is equal to zero, i is less than nums dot size, है ना, आई प्लस प्लस। यहाँ तक क्लियर है। एक एक एलिमेंट के पास जाएंगे और क्यूमुलेटिव सम निकालते रहेंगे। क्यूमुलेटिव सम मेरा क्या है, plus is equal to nums of i. Sum मेरा निकलता चला जाएगा। और बस मुझे ये चेक करना है कि क्या मैंने एम पी डॉट फाइंड जो भी क्यूमुलेटिव सम है माइनस के पहले कभी देखा है, अगर कभी देखा होगा तो उसका मतलब क्या हुआ, वहाँ से लेकर करंट आईथ एलिमेंट तक का सम पक्का के रहा होगा, तभी तो क्यूमुलेटिव सम माइनस के मैंने देखा है पास में, ठीक है। Find is not equal to M P dot in, मतलब ये हमें मिल चुका है। तो मैंने क्या बोला था, result plus is equal to M plus one नहीं करेंगे, एम पी जितनी बार मैंने इसको देखा है उतनी बार यहाँ पर प्लस करेंगे, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पार्ट था इसका, ठीक है। ये तो हो गया, और बाकी जो क्यूमुलेटिव सम मुझे अभी मिला है उसका तो काउंट बढ़ाना पड़ेगा ना।
उसका काउंट बढ़ा दो, ठीक है। और लास्ट में कुछ नहीं करना है, रिटर्न रिजल्ट कर देना है, ठीक है। इसको सबमिट करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. उसके बाद हम लोग आ जाएंगे अपने indeed yes we have pass all the test cases. अब इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बहुत सिंपल है, अनऑर्डर्ड मैप है तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी यहाँ पर फाइंड करने का ओ ऑफ वन होगा C++ में, है ना, ओ ऑफ वन होगा यहाँ पर, क्योंकि ये C++ है तो। और फिर ये ओ ऑफ एन यहाँ पर लग रहा है, तो देखा है तो ओ ऑफ एन है टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, और स्पेस जो है वो ओ ऑफ एन है, है ना, क्योंकि हमने एक्स्ट्रा स्पेस लिया यहाँ पर। तो अब जल्दी से चलते हैं और Leetcode नंबर 1074 को बिल्कुल सेम तरीके से बनाएंगे। देखना यही खास बात है, इसीलिए मैंने इस क्वेश्चन को भी कवर किया है, ठीक है। तो चलो अब आते हैं Leetcode नंबर 1074। अब देखो जिस तरह मैंने आपको वो वाला प्रॉब्लम समझाया था बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर भी समझेंगे, पहले ब्रूट फोर्स उसके बाद ऑप्टिमल, क्योंकि बहुत हद तक प्रॉब्लम सिमिलर है। वहाँ पर क्या था, एक वन डी अरे दे रखा था और उसमें बोला गया था सब अरेज का सम निकालो जो टारगेट के बराबर हो। यहाँ पर क्या है, टू डी अरे है और उसमें भी वही बोल रहा है, सब अरे ना बोल के सब मैट्रिक्स बोल रहा है, है ना, क्योंकि ऑब्वियस है ये टू डी अरे है ना। तो देखा है तो क्वेश्चन का नेचर तो बिल्कुल सेम है, एग्जैक्टली सेम है, बस वहाँ वन डी था, यहाँ पर टू डी है। तो सेम दिमाग क्यों नहीं लगा सकते भाई, यहाँ पर भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो देखो क्या बोल रहा है, given a matrix and a target, return the number of non empty sub matrices that sum to the target. तो एवरीथिंग इज सेम, प्रॉब्लम तो एकदम सेम है, बस वहाँ पर क्या था, सब अरे था, यहाँ पर सब मैट्रिक्स है, क्योंकि ये टू डी अरे है, ठीक है। यहाँ पर सब मैट्रिक्स का डेफिनेशन समझाया है, ज़रूरी नहीं है यहाँ पर, सिंपल सी बात है। Two sub matrix the blah blah blah, ये सब सब समझ में आ गया होगा आपको। सिंपल सा क्वेश्चन है कि आपको सब मैट्रिक्स निकालना है, काउंट निकालना है जिनका सम जो है वो टारगेट के बराबर है। यहाँ तक क्लियर हो गया। तो यहाँ पर हमारा जो टारगेट है, जो हमारा टारगेट है वो है दो, ठीक है। तो देखते हैं इसका आंसर दो कैसे बोल रहा है ये। एक तो मुझे ये सब अरे दिख गया जिसका सम जो है ना दो के बराबर है, बढ़िया। एक मुझे ये सब अरे दिख गया, ठीक है, एक मुझे ये सब अरे दिख गया जिनका सम दो के बराबर है, ठीक है। और मुझे एक सब अरे ये दिख गया जिसका सम दो के बराबर, तो टोटल चार सब अरेज हैं जिनका सम दो के बराबर है। तो ये तो क्लियर हो गया, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं कि सबसे पहले तो वही यार कि भाई ब्रूट फोर्स कैसे बनाएंगे, है ना। ब्रूट फोर्स भी आपको आना चाहिए, एक्सेप्ट नहीं होगा, टाइम लिमिट एक्सीड देगा, बट आपको ब्रूट फोर्स का कोड लिखना आना चाहिए, राइट। तो ब्रूट फोर्स भी बिल्कुल वैसे ही लिखेंगे। याद करो मैंने आपको क्या बोला था, जो सब अरे, जो सब अरे में जब ब्रूट फोर्स लगाया था हमने, तो मैंने क्या बोला था कि हर पॉसिबल स्टार्ट और हर पॉसिबल एंड के लिए, है ना, हम सम निकालेंगे, हर पॉसिबल स्टार्ट से हर पॉसिबल एंड तक के लिए। तो अब आप खुद बताओ, यहाँ पर भी वही करेंगे, हर पॉसिबल स्टार्ट और हर पॉसिबल एंड। तो भाई यहाँ पर स्टार्ट इज इक्वल टू, यहाँ पर किसी भी एक सेल को आइडेंटिफाई करने के लिए दो इंडेक्स की ज़रूरत पड़ती है, आई कॉमा जे, है ना। तो हर पॉसिबल स्टार्ट सेल के लिए, मतलब यहाँ पर मैं लिख दूँ start is equal to ऐसे लिख देता हूँ, start underscore row is equal to zero, start underscore row less than equal to less than M, start row plus plus, ठीक है। For start underscore column is equal to zero, start underscore column is less than N, start underscore column plus plus, ठीक है। वहाँ पर वन डी अरे था ना, तो बस स्टार्ट, ये देखो वन डी अरे था तो बस स्टार्ट जो था बस एक का था, है ना, क्योंकि एक ही इंडेक्स में रिप्रेजेंट कर सकते हैं हम हर सेल को। लेकिन टू डी अरे में हर एक सेल को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें आई भी चाहिए होता है, जे भी चाहिए होता है, तो starting I and starting J दोनों लेना पड़ेगा। देखो इसीलिए मैंने स्टार्टिंग रो और स्टार्टिंग कॉलम लिया, तो ये हो गया मेरा स्टार्टिंग का, ठीक है। अब इसी तरह एंडिंग भी कुछ भी हो सकता है, तो for ending row is equal to starting row से स्टार्ट होगा, ending row is less than M होगा, एंडिंग रो प्लस प्लस होगा। यहाँ तक क्लियर है। सिमिलरली फॉर एंडिंग कॉलम भी कहाँ से स्टार्ट होगा, जो भी स्टार्टिंग कॉलम था स्टार्टिंग कॉलम से, एंडिंग कॉलम भी लेस देन एन होगा और एंडिंग कॉलम भी प्लस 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 होगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। तो देखा जाए तो बिल्कुल सेम ही कोड तो है। वहाँ पर स्टार्टिंग रो में एक ही फॉर लूप से काम चल जाता था, यहाँ पर क्या है कि टू डी मैट्रिक्स है तो स्टार्ट रो और स्टार्ट कॉलम दोनों लेना पड़ेगा ना, ठीक है। और वहाँ पर एंडिंग इंडेक्स की जगह यहाँ पर एंडिंग रो और एंडिंग कॉलम लेना पड़ा क्योंकि ये टू डी मैट्रिक्स है, ठीक है। उसके बाद क्या करते थे, वहाँ पर वन डी अरे में क्या करते थे, सम निकाल लेते थे सब अरे का, स्टार्टिंग रो से और स्टार्टिंग कॉलम से। लेकिन यहाँ पर क्या है, starting row starting column ending row ending column, two D है ना, तो बस सम निकालने के लिए सिंपल सा ये कर दो, for I is equal to starting row, है ना, I is less than equal to ending row, I plus plus, ठीक है। सिमिलरली कॉलम भी होगा, जे इज इक्वल टू क्या था, स्टार्टिंग कॉलम था ना, starting column J is less than equal to ending column J plus plus, है ना, क्योंकि ये टू डी मैट्रिक्स है, सम निकालने के लिए भी टू फॉर लूप लिखना पड़ेगा, राइट। यहाँ पर sum is equal to zero है और यहाँ पर sum plus is equal to जो भी मेरा मैट्रिक्स है, matrix of I comma J को सम करते चलो, और जैसे ही सम निकल जाए यहाँ से बाहर आओ तो चेक कर लो कि भाई ये जो सम है अगर वो बराबर हुआ टारगेट के तो अपना रिजल्ट प्लस प्लस कर देना। सिंपल है, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। तो इसीलिए देखो मैंने ब्रूट फोर्स में इसीलिए पहले आपको बताया था वन डी अरे का, अब टू डी अरे का मैंने बताया। Starting row starting column fix किया, मतलब मान लेते हैं ये टू डी अरे का ये स्टार्टिंग रो स्टार्टिंग कॉलम था और ending row ending column fix कर लिया, है ना। और जितने पॉसिबल हैं सबका सम निकालते गए। मान लेते हैं इसका पूरा सम निकाल लिया, फिर इसका पूरा सम निकाला, इसका पूरा सम निकाला, इसका मतलब सारे टू डी मैट्रिक्स का हमने सब मैट्रिसेस का सम निकाल दिया। यहाँ तक क्लियर है? बट ऑब्वियस सी बात है ये एक्सेप्ट नहीं होगा, टाइम लिमिट एक्सीड देगा, ठीक है। अब हम लोग आते हैं इसके बॉट ऑप्टिमल अप्रोच में और बिल्कुल देखेंगे कि कैसे सेम यहाँ पर जो हमने ऑप्टिमल अप्रोच लगाया था ना, सेम कैसे ऑप्टिमल अप्रोच यहाँ पर लगा सकते हैं। ओके, अब देखो हम सेम फ़ायदा यहाँ पर भी उठाएंगे कि क्यूमुलेटिव सम का फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं। देखो वर्स्ट केस में क्या होगा कि आप हर सब अरे को ऐसे ऐसे करके चेक करोगे, पहले आपने ये सब अरे का सम निकाला, फिर ये सब अरे का सम निकाला, फिर ये सब अरे का, फिर ये सब अरे का, and so on and so on, ठीक है। तो अब एक एक चीज़ खुद सोचो, अगर मान लेते हैं आपने ऐसे रो वाइज का क्यूमुलेटिव सम निकाल लिया, ठीक है, तो उसका फ़ायदा क्या होगा वो समझो। देखो दिखाता हूँ अभी आपको, मैं रो वाइज का क्यूमुलेटिव सम निकाल के पहले लिख के आपको दिखा देता हूँ। डुप्लीकेट यहाँ पर करके यहाँ सेम अरे ले लेते हैं, ठीक है, और इसका मैं अभी रो वाइज क्यूमुलेटिव सम निकालूंगा। देखना, ध्यान देना, इन सबको हटाता हूँ। स्टार्टिंग वाला रो का तो सेम वैल्यू होगा, जीरो प्लस वन वन आ गया, वन प्लस जीरो वन आ गया। क्यूमुलेटिव सम मैंने पहले ही निकाल दिया इस रो का, one plus one two, two plus one three, zero plus one one, one plus zero one. तो ये मेरा क्यूमुलेटिव सम निकल गया, रो वाइज निकला है, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान दो, इस इस अरे का पता है अब फ़ायदा क्या है कि अगर आप कहीं पर भी खड़े रहो, कहीं पर भी, मान लेते हैं ना आप यहाँ पर खड़े हुए हो, इधर खड़े हुए हो आप, तो आपको ना अगर मैं पूछूं कि भाई तेरे रो का सम बताना तुझ तक, तो मुझे यहाँ से ट्रेवर्स नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। मैं स्टार्टिंग से स्टार्ट करता हूँ, सम निकालता हूँ, पहले इसको जोड़ा फिर इसको जोड़ा, करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। आप डायरेक्ट इसकी जो वैल्यू हो वो आप बता सकते हो, है ना। इसकी वैल्यू दो है ना, तो आप डायरेक्ट बोल सकते हो कि हाँ भाई ये वाला जो सब अरे है ना, ये वाला जो आ, सब अरे है इसका सम दो होगा, डायरेक्ट आप यहाँ से ही पता कर सकते हो। सिमिलरली यहाँ पर देखो, अगर मान लेते हैं आप यहाँ खड़े हुए हो तो आप डायरेक्ट बोल सकते हो कि हाँ इस सब अरे का सम तीन है। आपको पूरा सब, आपको ये वाला पूरा अरे ट्रैवर्स करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपने पहले से ही यहाँ पर क्यूमुलेटिव सम निकाल के लिख दिया है कि भाई इस सब अरे का सम, सॉरी इस पूरा, इस पूरे सब अरे का सम यहाँ पर तीन है, यहाँ पर दो है और यहाँ पर एक है। तो ये सब अरे का सम एक है, ये सब अरे का सम दो है और ये सब अरे का सम तीन है, राइट। ये चीज़ आपको क्लियर हो गया। तो एक फ़ायदा तो मुझे दिख रहा है, है ना, ये एक फ़ायदा तो दिख रहा है। बट लेकिन एक और प्रॉब्लम भी है ना कि मान लेते हैं आपको एक्चुअली में करना क्या पड़ता है, मान लेते हैं कोई मैट्रिक्स है, मान लेते हैं ये मैट्रिक्स है, तो आपको मतलब कष्ट सबसे बड़ा हमारा यही है ना कि भाई पूरे एलिमेंट का सम चाहिए, है ना, मतलब इसका भी, इसका भी, इसका भी, इसका भी, मतलब इन लोगों का भी सम चाहिए। तो देखो एक चीज़ ध्यान दो, एक फ़ायदा है हमारे पास। अगर आप इस सब अरे को यहाँ पर देखोगे इसमें, तो देखो एक फ़ायदा क्या हो गया ना, कि आपको इनका और इनका टेंशन लेने का ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि इतने तक का सम आपका यहाँ पास यहाँ पर है ही, इतने तक का सम आपके पास यहीं पर है, तो आप बस इस पे फोकस करो ना, इतने पार्ट पे, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये क्यूमुलेटिव सम है, इसने मेरे स्टार्टिंग वाले कॉलम को भी कवर कर रखा है, राइट, मतलब इसने इसको भी कवर कर रखा है, तो मुझे बस इससे मतलब होना चाहिए ना, इससे मतलब होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये इतने का सम है और ये इतने का सम है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब बस मुझे ये देखना है कि भाई ये अगर मुझे इतने का सम अगर ये वन है, इतने का सम अगर ये टू है, तो मुझे बस इतना देखना है कि भाई ये इतने का सम क्या है, इतने का सम तीन है, है ना, इतने का सम तीन है। इसका मतलब क्या हुआ, ध्यान से सुनो, इतने का सम तीन है मतलब पता है इसका मतलब क्या हुआ कि इसका, इसका, इसका और इसका सम तीन है। और देख लो, वेरीफाई करने के लिए देख लो, लेफ्ट साइड में जो अरे है उसको देख लो, देखो इसका सम तीन ही होगा इस पूरे अरे का, zero plus one plus two plus three. ये चीज़ समझ में आया? सबसे क्रूशियल पार्ट यही है इस प्रॉब्लम का। तो आपने फ़ायदा समझ लिया कि अगर मैं क्यूमुलेटिव सम ऐसे निकाल दूँ रो वाइज, ठीक है, तो आपको एक फ़ायदा है कि आप कॉलम वाइज बस आपको सम चेक करना है, है ना, कॉलम वाइज आपको सम चेक करना है। और अब एक चीज़ ध्यान दो, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, इस कॉलम को अगर आप ध्यान दोगे ना, इस कॉलम को ध्यान दो, तो ये एक अरे दिख रहा है आपको, ठीक है, ये आपको एक अरे दिख रहा है। अब बस आपको पता है क्या करना है, इस कॉलम में आपको ढूंढना है कि कितने ऐसे सब अरेज हैं जिनका टारगेट सम टू है। और ये प्रॉब्लम रिड्यूस हो गया मेरे लीट कोड नंबर 560 में, राइट, जो हमने ऊपर पढ़ा था। फिर से सुनो, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। देखो ये वाला, मान लेते हैं ये वाला सब अरे है, ठीक है, आपको इसका सम निकालना है। सबसे ट्रिवियल मेथड क्या है कि इटरेट मारो, zero plus one plus two three four, sum आया फोर, ठीक है। बट अगर मैं आपको बोलूँ कि भाई ये पूरा row wise, row wise, row wise का सम मैंने यहाँ निकाल रखा है, ये रहा, ठीक है, आपको बस क्या करना है, इसको बस ऐड करना है, तो आपको इस पूरे सब अरे का सम मिल जाएगा। यहाँ पर दो तीन चार मिल गया, ठीक है। तो अगर आपको सब अरे का सम मिल ही जा रहा है तो आपको बस अब क्या ढूंढना है, देखो अगर आप ये वाला सब अरे है ना, एक्चुअली में ये किसका है, ये आपका पूरा इसका है, पूरा का पूरा इसका है, ठीक है। तो अगर अब आपको निकालना है कि इस सब अरे का सम दो टारगेट है कि नहीं, तो सेम दिमाग वहाँ पर भी लगा लेंगे कि क्या मतलब कितने ऐसे सब अरेज हैं यहाँ पर जिनका टारगेट सम ये टू के बराबर है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब थोड़ा आगे और बढ़ते हैं और थोड़ी चीज़ें और समझते हैं। तो देखो अगर आपको ट्रिवियल तरीके से, सबसे ब्रूट फोर्स तरीके से निकालना होता तो आप कैसे निकालते सम? पहले आप क्या करते, इस सब अरे को देखते, फिर, फिर आप क्या करते, इस सब अरे को देखते, फिर आप क्या करते, इस पूरे सब अरे को देखते यहाँ से यहाँ तक, है ना। एक तो तरीका, एक तो ये हो गया। उसके बाद आप क्या करते, सॉरी, इसके बाद फिर आप, अ, यहाँ फिक्स करते, फिर आप इसको देखते, फिर इसको देखते, फिर इसको देखते, है ना। सारे सब अरे आप ऐसे ऐसे निकाल के सबका सम निकाल लेते, है ना। फिर आप क्या करते, ये कोना कॉर्नर अभी फिक्स्ड है, आप इसको देखते, फिर इसको देखते, फिर इसको देखते, ये आपका निकल गया टॉप लेफ्ट कॉर्नर से जितने सब अरे निकाल पाए आपने। फिर आपका टॉप लेफ्ट कॉर्नर यहाँ शिफ्ट होता है ना। फिर आप क्या करते, इसका सब अरे देखते, फिर ये सब अरे को देखते, फिर ये सब अरे का सम देखते, राइट। उसके बाद फिर आप क्या करते, ये टॉप कॉर्नर फिक्स्ड है, फिर आप इसका देखते, फिर इसका देखते, फिर इसका देखते, है ना। यहाँ तक क्लियर है, ओके। और फिर कॉर्नर ये शिफ्ट होता है ना, यहाँ पर आता, तो फिर आप इसका देखते, है ना, फिर इसका देखते, फिर इसका देखते। तो इसी तरह बिल्कुल हम यहाँ पर भी मूव करेंगे और देखो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे हम एग्जैक्टली अप्रोच वन की तरह यहाँ पर भी काम कर रहे हैं, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, पहले ये वाले कॉर्नर को फिक्स करेंगे। तो चलो मान के चलते हैं कि ये मेरा स्टार्टिंग कॉलम होगा, ये फिक्स्ड कॉलम होगा और रो मेरा आगे बढ़ते जाएगा, ठीक है। तो ठीक है, स्टार्टिंग कॉलम ये मेरा फिक्स्ड है और मैंने क्या किया, यहाँ से स्टार्ट करना अभी स्टार्ट किया, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब ये स्टार्टिंग कॉलम यही है, तो पहले मैं इस कॉलम का पूरा छान मारूंगा, ठीक है। उसके बाद मैं फिर ये कॉलम जब यहाँ आएगा तो फिर यहाँ से यहाँ तक का पूरा छान मारूंगा, राइट। फिर इसके बाद जब ये जे यहाँ आएगा तो पूरा ये जो स्टार्टिंग कॉलम है वहाँ से लेकर जे तक का छान मारूंगा। यहाँ तक क्लियर है, ओके। फिर बाद में ये मेरा जो फिक्स्ड कॉलम है, स्टार्टिंग कॉलम, वो, वो चेंज होगा, यहाँ पर आ जाएगा। फिर जे यहाँ से स्टार्ट करूँगा तो यहाँ से यहाँ तक, फिर जे मेरा यहाँ मूव करेगा तो स्टार्टिंग कॉलम से लेकर यहाँ तक, है ना। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। तो सेम चीज़ मैं यहाँ पर भी करने वाला हूँ, ओके। अब एक चीज़ ध्यान दो, तो मैं लिख देता हूँ स्टार्टिंग कॉलम ये है और मेरा जे यहाँ से स्टार्ट हुआ है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखो ध्यान देना, जे हमेशा स्टार्टिंग कॉलम से स्टार्ट होगा और जे यहाँ तक जाएगा, ठीक है। तो मैं अभी स्टार्ट करता हूँ, अभी मैं रो ज़ीरो पर हूँ, राइट, रो ज़ीरो पर हूँ। तो देखो आप खुद बताओ, ये जो सब मैट्रिक्स मुझे दिख रहा है वो ये है, है ना, ये वो ये है, मुझे इसका सम चाहिए, राइट। तो ये पूरा सम कैसे निकलेगा, देखो मैट्रिक्स सम निकालते रहेंगे, क्यूमुलेटिव सम, मैट्रिक्स ऑफ जो भी मेरा करंट रो है, ठीक है, और जो भी मेरा करंट कॉलम है यानी कि जे है, राइट, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ वो समझो। इसका मतलब हुआ कि ये वाला सब अरे का सम मैंने निकाला है अभी, सिर्फ ये वाले सब अरे का सम। यहाँ तक क्लियर है।
ठीक है, तो सब अरे का सम मैंने निकाल लिया और फिर रो नीचे जाएगा मेरा, है ना, रो नीचे जाएगा। बट एक बात ध्यान दो, जब क्यूमुलेटिव सम निकला तो ये एक सम नहीं है, क्यूमुलेटिव सम है, जैसे वहाँ पर कर रहे थे क्यूमुलेटिव सम। तो मैं फिर से वही दिमाग लगाऊंगा, मैं चेक करूंगा कि क्या क्यूमुलेटिव सम माइनस के मैंने मैप में देख रखा है। के मतलब टारगेट जो है हमारा, ठीक है, जो टारगेट है ये मेरा के है, इसको के भी बोल सकते हो, है ना। क्या ये मैप में मैंने देखा है? नहीं देख रखा है। मैप में याद करो, मैप में अभी खाली है, कुछ नहीं है। लेकिन याद रखो एक और चीज़ मैंने सिखाया था अभी आपको कि हमेशा क्यूमुलेटिव सम जीरो तो स्टार्टिंग में होता ही है, तो जीरो की एंट्री यहाँ पहले ही कर देना कि एक बार मैंने जीरो सम को देख रखा है, ठीक है। तो क्यूमुलेटिव सम अभी मेरा क्या है, देखो तो जीरो है ना, क्यूमुलेटिव सम जीरो है, जीरो माइनस टारगेट क्या है, टू है, जीरो माइनस टू। क्या मैंने माइनस टू देख रखा है? नहीं देख रखा है, कोई बात नहीं। तो क्यूमुलेटिव सम अभी मेरा कितना था, जीरो था ना, तो जीरो अकाउंट मैंने बढ़ा दिया, ठीक है, ओके बढ़िया, यहाँ तक क्लियर है। अब मेरा रो नीचे आएगा, ठीक है, रो नीचे आएगा। तो अब देखो ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट है, अब ध्यान देना। अब मैं इस अरे को देख रहा हूँ, इस सब अरे को, सब मैट्रिक्स को देख रहा हूँ, ठीक है। तो अभी क्यूमुलेटिव सम मेरा क्या हो जाएगा वो समझो। अभी क्यूमुलेटिव सम याद है जीरो था मेरा, ठीक है। अब जब ये आया तो देखो मैंने क्या किया, matrix of row comma J, row comma J मतलब क्या हो गया, वन हो गया, यानी कि जीरो प्लस वन, यानी कि क्यूमुलेटिव सम मेरा वन हो गया, ठीक है। और आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि मैं सिर्फ इतने ही सब अरे को क्यों देख रहा हूँ, इसके पहले भी अगर वो होता तो अब याद करो ना, क्यूमुलेटिव सम निकाल रखा है ये, हमने क्यूमुलेटिव सम निकाला तो उनका भी सम है यहाँ पर, उसकी टेंशन आप मत लो, ठीक है, है ना। क्यूमुलेटिव सम हमने रो वाइज तो निकाल ही दिया था, अब हम कॉलम वाइज नीचे जा रहे हैं, ठीक है। तो जीरो प्लस वन हुआ, तो मैं फिर से वही चेक करूँगा क्या, क्या वन माइनस के, यानी कि one minus two, minus one मैंने कभी पास में देखा है, नहीं देखा है, तो छोड़ दो, इग्नोर मारो इसको। अभी मेरा क्यूमुलेटिव सम कितना है, वन है, तो मैंने वन को एंट्री कर दी कि मैंने वन क्यूमुलेटिव सम एक बार देख रखा है। यहाँ तक क्लियर है, ओके, ठीक है, यहाँ तक तो सब समझ में आ रहा है। फिर मेरा रो आगे गया, है ना, पूरा ड्राई रन करेंगे, है ना, पूरा डिटेल में समझना, वीडियो लंबा जाए कोई फर्क नहीं पड़ता, पूरा समझना अच्छे से, dry run step by step. अब देखो फिर से देखते हैं, क्यूमुलेटिव सम मेरा इस बार कितना हो गया, पहले वन हो गया था ना, वन प्लस अभी matrix of row comma J में क्या जीरो, तो फिर से वन आ गया, ओके। तो मैं फिर से वही करूँगा, one minus two, one minus K ना, तो के इक्वल टू है, माइनस वन, माइनस वन मैंने देखा ही नहीं आज तक पास में, तो कोई बात नहीं, नहीं देखा है तो फिर क्यूमुलेटिव सम अभी कितना था, वन था, तो मैंने वन को यहाँ पर इंक्रीमेंट कर दिया कि वन क्यूमुलेटिव सम मुझे एक बार और दिख चुका है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, ओके। तो ठीक है, ये तो ख़त्म हो गया। अब जे को फिर से आगे बढ़ाएंगे और फिर से रो ऊपर आ जाएगा, है ना। तो आपने ध्यान दिया, हमने इनका देख लिया ना, इनका देख लिया, इनका देख लिया, इनका देख लिया, ठीक है, ओके। तो अब वापस से जे आगे बढ़ा, ठीक है। अब देखो याद रखना कि जे जब यहाँ बढ़ा है तो अब जो मैं सम निकालूंगा जो मैट्रिक्स रो कॉमा जे होगा ना, वो एक्चुअली में ये इतने पूरे सब मैट्रिक्स का सम होगा, है ना। ये वाला, सॉरी लेफ्ट साइड देखो, लेफ्ट वाले सब अरे में इतने का सम होगा। क्यों? क्योंकि याद करो मैंने बोला था कि मैंने रो वाइज निकाल रखा क्यूमुलेटिव सम, ठीक है। ओके, तो फिर से स्टार्ट करते हैं। अब फिर से मैप रिपॉपुलेट होगा, मैप को मैंने फिर से खाली कर दिया क्योंकि ये एग्जैक्टली ये डिफरेंट अरे है ना, पूरा एकदम अलग ही अरे अब हम देखने जा रहे हैं, ठीक है। तो मैप को मैंने क्लियर कर दिया। अब वापस से क्यूमुलेटिव सम ज़ीरो है, इसके काउंट वन मैंने डाल दिया पहले ही, ठीक है। चलो देखते हैं, अभी मेरा क्यूमुलेटिव सम कितना हो गया, matrix of row comma J, यानी कि क्यूमुलेटिव सम मेरा अभी वन हो गया है। तो देखते हैं one minus two minus one, क्या मैंने माइनस वन देखा? नहीं देखा, कोई बात नहीं, इग्नोर मारा इसको। क्यूमुलेटिव सम वन था ना, ठीक है, वन डाल दिया मैंने मैप में, ठीक है। अब आया रो नीचे, ठीक है। अब रो नीचे आया तो पता है इसका मतलब क्या है, कि इसका मतलब पता है, इसका मतलब हम इस सब अरे को देख रहे हैं, ये वाले सब अरे को, ठीक है। ये लेफ्ट साइड में देखो, ये वाले सब अरे को देख रहे हैं, है ना। तो अब देखना, ध्यान देना, अभी मेरा क्यूमुलेटिव सम देखना कितना आएगा। याद करो वन था पहले क्यूमुलेटिव सम, अभी जब टू आ गया तो रो कॉमा जे पे टू है तो वन प्लस टू कितना हो गया, तीन हो गया, ठीक है। तो पता है इसका मतलब क्या हुआ कि इस पूरे सब मैट्रिक्स का सम तीन है। और देखो ध्यान दो, ये रहा, और क्या तीन ही है, वन प्लस टू। क्यों कैसे निकल पाया, क्योंकि हमने क्यूमुलेटिव सम रो वाइज तो निकाल ही दिया था, अब हम कॉलम वाइज बस ऐड करते जा रहे हैं। तो वन प्लस टू जब थ्री आया, बहुत बढ़िया, थ्री आ गया। अब देखो ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, सम मेरा अभी क्यूमुलेटिव सम थ्री है, तो थ्री माइनस टारगेट मेरा क्या है, के है ना, तो के की वैल्यू दो है, थ्री माइनस टू वन आ गया। पता है इसका मतलब क्या हुआ, वन मैंने देखा है, यस इस बार वन मैंने देखा है पास्ट में, ठीक है। और वन मैंने कहाँ देखा था याद करो, वन मैंने यहाँ पर देखा था, राइट, है ना, वन यहाँ देखा था। तो पता है इस अरे को ना, ये जो टू डी अरे दिख रहा है सब मैट्रिक्स, इसको मैं अलग से लिख के आपको दिखाता हूँ यहाँ पर। याद करो पहले ये मैं इस पार्ट को बस दिखा रहा हूँ आपको, बस ये वाले पार्ट को, ताकि आप अच्छे से समझ सको। पहले था ज़ीरो वन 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 था, अभी जब मैंने इसका वो निकाल दिया था ना, तो क्या हो गया था, ज़ीरो वन हो गया था और वन और टू हो गया था, ये मेरा क्यूमुलेटिव था। तो याद करो अभी मैंने आपको फिर क्या बोला कि जब मैं इनका सम निकाल रहा था तो क्यूमुलेटिव सम कितना निकला, यहाँ पर जब मैं आया तो तीन आया, ठीक है। तो पता है इसका मतलब क्या हुआ, याद करो ये वन क्या था, ये वन एक्चुअली में इसका सम है और ये टू क्या है, ये एक्चुअली में इसका सम है, ठीक है। तो आप खुद सोचो, इतने पार्ट का सम वन था और इतने पार्ट का सम तीन आया, समझ रहे हो। इसका मतलब पता है क्या हुआ कि जो इतना पार्ट वाला सब अरे रहा होगा ना, उसका सम पक्का दो रहा होगा। और सही बात है, देखो दो ही था है, ये रहा दो है, ये रहा दो है, मतलब टारगेट की वैल्यू भी दो ही है, है ना। तो मुझे एक सब अरे मिल गया, और वो सब अरे कौन है, ये है, देखो ये है, है ना। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, देखो मैंने, मैं ऐसे सम करते हुए चल रहा हूँ ना वर्टिकली, सम वन आया, सम टू आ गया, क्यूमुलेटिव सम कितना हो गया, तीन हो गया। यहाँ पर इधर क्यूमुलेटिव सम तीन हो गया, तो इसका मतलब पता है क्या हुआ कि इतने का सम वन आया और इतने का सम तीन आया, ठीक है, क्योंकि मैंने ऐसे हॉरिजॉन्टली क्यूमुलेटिव सम निकाल रखा ऑलरेडी। तो पता है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि इतने का सम वन था, मैप में मैंने मैप में स्टोर रखा, कर रखा था, और अभी मुझे सम तीन मिला है, तो मतलब पक्का इतने का सम दो रहा होगा और दो ही मेरा टारगेट है। तो मैंने, मैं यहाँ पर वही तो बोल रहा हूँ कि भाई थ्री माइनस टू वन मैंने पास में देखा, यस मैंने पास में वन देखा है, कितनी बार देखा, एक बार देखा है, तो रिजल्ट में मैंने वन ऐड कर दिया। यहाँ तक क्लियर हो चुका है, बहुत ज़रूरी था ये पार्ट, ठीक है। तो आंसर में वन ऐड हो गया और क्यूमुलेटिव सम अभी मेरा कितना था, तीन था ना, तो ठीक है तीन मैं ऐड कर देता हूँ यहाँ पर कि तीन मैंने एक बार देखा है। ओके, बहुत बढ़िया। अभी बहुत धीरे धीरे अब आपको पूरे आंखें खुल गई होंगी आपकी, ठीक है। अब जब वापस रो मेरा यहाँ पर आया तो एक्चुअली मैं अभी किसको देख रहा हूँ, इसको देख रहा हूँ। क्यों? क्योंकि मेरा स्टार्टिंग कॉलम ये है, अभी ये फिक्स्ड कॉलम है, ठीक है। तो देखो कितना हो गया, सम थ्री प्लस वन फोर हो गया अभी मेरा क्यूमुलेटिव सम, है ना। क्यूमुलेटिव सम अब मेरा फोर हो गया। तो के टारगेट क्या था, दो था, तो फोर माइनस टू। क्या मैंने टू पास्ट में देखा है? नहीं, मैंने टू पास्ट में नहीं देखा है, मैप में देखो है ही नहीं। कोई बात नहीं, नहीं देखा तो हटाओ, बाहर में जाए। मैं यहाँ पर फोर क्यूमुलेटिव सम को डाल दिया कि एक बार मैंने देखा है इसको, यहाँ तक क्लियर है। लेकिन अब मेरा रो खत्म हो गया, राइट, अब और तो कुछ देख नहीं सकते। अब मेरा जे आगे बढ़ जाएगा, अब मेरा रो वापस से यहाँ आ जाएगा, ठीक है। फिर से आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखो, अब वापस से मैप को क्लियर कर देते हैं। मैप को वापस से मैंने क्लियर कर दिया और चलो इसको बना देते हैं जीरो कॉमा वन तो पहले डाल दिया क्योंकि क्यूमुलेटिव सम का वैल्यू स्टार्टिंग में जीरो होता है, ठीक है। अब देखो रो कॉमा जे का वैल्यू क्या है, वन है, ठीक है। इसका मतलब पता है क्या हुआ कि इस पूरे रो का वैल्यू सम वन है, इस पूरे रो का सम वन है, ठीक है। तो एक्चुअली में मैं अभी, सॉरी, मैं अभी इस वाले सब मैट्रिक्स को देख रहा हूँ, है ना। तो इसमें रो वाइज सम वन है, तो देख लेते हैं सम वन है ना, चलो बढ़िया है। तो वन माइनस के यानी कि one minus two is equal to minus one. मैंने माइनस वन देखा ही नहीं आज तक पास में, कोई बात नहीं, क्यूमुलेटिव सम वन है, एक बार देखा है, एंट्री मार दी, ठीक है। अब आगे बढ़ जाओ, अब मैं आगे बढ़ गया तो यानी कि रो यहाँ पर आ गया, ठीक है। वन प्लस इसकी वैल्यू क्या थ्री है, तो अब क्यूमुलेटिव सम फोर हो गया, ठीक है। तो फोर माइनस के के वैल्यू दो है ना, तो four minus two is equal to two. मैंने टू कभी पास में देखा है, नहीं देखा है, तो भाड़ में छोड़ दो इसको। क्यूमुलेटिव सम चार है ना, तो चार डांगा डाल के लिख देते हैं कि एक बार देखा है, यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद रो यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब देखते हैं कितना हो गया, ये तीन एक चार एक पाँच हो गया ना, क्यूमुलेटिव सम पाँच हो गया, ठीक है। तो पाँच हो गया और अभी मेरा पाँच माइनस के है ना, दो कितना हो गया, तीन हो गया। तो तीन मैंने पाँच में देखा ही नहीं था, तो कोई बात नहीं, पाँच का एंट्री मार दिया और आगे बढ़ गया, रो खत्म हो गया।
ठीक है, रो ख़त्म हो गया और यहाँ पर मुझे ऐसा कोई भी सब अरे नहीं मिला, ना ये, ना ये, ना ये, है ना, फिक्स ये था, कोई भी ऐसा सब अरे नहीं मिला जिसका क्या था, जिसका सम मेरा टारगेट के बराबर था। सही बात भी है भी नहीं, देखो क्या टारगेट के बराबर है इस सब अरे का सम, नोप। इसमें देखो क्या ये, क्या इसमें इस सब अरे का, इस सब मैट्रिक्स का सम टारगेट के बराबर है, नो। इस सब मैट्रिक्स का सम टारगेट के बराबर है, नो, नो वे, है ना, क्योंकि मुझे टारगेट टू चाहिए पूरे सब मैट्रिक्स के एलिमेंट्स का। ठीक है, कोई बात नहीं, मैं आगे बढ़ जाता हूँ। और अब तो जे भी मेरा आउट ऑफ बाउंड हो गया, तो जैसे ही जे आउट ऑफ बाउंड हो गया मतलब जे भी हमने सारे एक्सप्लोर कर लिए इस पॉइंट को फिक्स करके, स्टार्टिंग कॉलम। अब मेरा स्टार्टिंग कॉलम आगे बढ़ेगा, यानी कि ये फिक्स पॉइंट होगा अब। ठीक है, अब थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पार्ट है, अब थोड़ा सा और फोकस देना है यहाँ पर। ठीक है, एक लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट सीख जाओगे फिर आप कोड लिखने के लायक हो जाओगे। ये लास्ट पॉइंट बस देख लो ध्यान से। ठीक है, वापस से मैप को इनिशियलाइज कर दिया। अब देखो ध्यान देना, इसका मतलब अभी मैं करंट सम क्यूमुलेटिव सम निकाल रहा हूँ। ठीक है, cumulative sum plus is equal to matrix of row comma J. इसका मतलब क्या हुआ कि मैंने, मैं देखो अभी मैं स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ पर है, राइट, तो मुझे इतने का सम चाहिए ना, ठीक है, इतने का सम चाहिए, याद करो जे यहाँ से स्टार्ट होगा ना, तो यहाँ से इतने का सम चाहिए, इतने का सम चाहिए, इतने का सम चाहिए। लेकिन भाई मैंने जो क्यूमुलेटिव सम निकाल रखा है, यहाँ पर जो वन है, ये वन क्या है, इतने का सम है, जबकि मुझे ये अब थोड़ी चाहिए, वो तो मैं पहले ही निकाल चुका हूँ, मुझे इतने का सम चाहिए। तो मैंने क्या बोला कि वो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको इतने का पता है ना, ठीक है, और आपको इतने का पता है, ये वाली तो पता ही है आपको, यहाँ की यहाँ पर ज़ीरो है, तो इस पूरे के सम में क्या है, वो सम वन है, इतना को माइनस कर दो तो इतने का सम निकल जाएगा ना, वही मैं बोल रहा हूँ। देखो अभी आगे और क्लियर होगा, तो मैं वही बोल रहा हूँ कि देखो स्टार्टिंग कॉलम स्टार्टिंग में ज़ीरो था और अभी वन हुआ, इधर टू हुआ, ठीक है। इस पर स्टार्टिंग कॉलम देखो ज़ीरो से ज़्यादा है, मतलब स्टार्टिंग कॉलम यहाँ पर आ गया, मतलब मुझे अब जो भी सब मैट्रिक्स में बनाऊंगा यहाँ से स्टार्ट होगा वो, चाहे वो ये हो, ये हो, चाहे वो ये हो, ये हो, ये हो, है ना। तो मतलब स्टार्टिंग कॉलम के जस्ट पहले वाले कॉलम का सम मुझे हटाना पड़ेगा, राइट, है ना। तो मुझे अगर इसका सम चाहिए, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, matrix row comma J minus matrix of उसी रो का, और स्टार्टिंग कॉलम क्या था, ये था ना, उसके जस्ट पहले वाला जो भी कॉलम रहा होगा, यानी कि स्टार्टिंग कॉलम माइनस वन वाले वाली को हटा देना, ठीक है। तो देखो यहाँ तक का सम वन था तो ये वन है, minus matrix of row starting column minus one, matrix of row, row तो ये है मेरा स्टार्टिंग कॉलम के जस्ट पहले वाले का, इतने तक का सम माइनस कर दो तो इसका सम निकल जाएगा minus zero, that is one आ गया, ठीक है। तो चलो ये भी समझ में आ गया हमें कि हमें आ, इसका सम कैसे निकालना है। तो मुझे सम मिल गया इसका वन, तो पास में मैंने कभी वन माइनस ज़ीरो होता है ना, वन माइनस के, One minus zero one, one कभी देखा ही नहीं है तो कोई बात नहीं, क्यूमुलेटिव सम मेरा अभी वन आया है तो मैंने वन यहाँ पर स्टोर कर दिया, काउंट वन, ठीक है। अब रो मेरा यहाँ पर आगे बढ़ा, ठीक है, रो आगे बढ़ा, तो इसका मतलब क्या है कि मैं, मैं अब ना इस मैट्रिक्स को देखने जा रहा हूँ, इस वाले मैट्रिक्स को, ठीक है। रो अभी यहाँ पर है तो इस मैट्रिक्स को देखने जा रहा हूँ, स्टार्टिंग पॉइंट क्योंकि ये है मेरा, राइट, ठीक है। तो अब देखो ध्यान देना, अभी मेरा क्यूमुलेटिव सम क्या आएगा वो देखना है। अभी मेरा क्यूमुलेटिव सम वन था ना अभी तक, तो अभी मैंने वन प्लस टू किया तो क्या क्यूमुलेटिव सम टू है इसका? देखो तो इस सब अरे का नहीं, देखो टू नहीं, सॉरी थ्री है क्या, या वन प्लस टू थ्री आ रहा है, तो वो थ्री नहीं है, गलत आ गया वो आंसर, टू है ये, देखो ध्यान दो, इस सब अरे का सम दो है ना, तो क्या क्यों, क्यों एक्स्ट्रा आ गया? क्योंकि देखो ये जो दो मैंने ऐड किया ना, वो दो, वो दो इस पूरे का सम है, राइट। तो मैंने वही बोला था कि इस पूरे का सम में इस इतना का सम माइनस करना पड़ेगा तभी इसका निकल पाएगा ना, क्योंकि क्यूमुलेटिव वैल्यू है ये सब। तो मैं वही बोल रहा हूँ, मैट्रिक्स रो कॉमा जे की वैल्यू क्या है, दो है, minus matrix of row comma start column के जस्ट पहले वाले कॉलम का ये वाला वैल्यू माइनस वन, तो टू माइनस वन वन आ गया, तो अब मेरा वन आएगा यहाँ पर, वन प्लस वन टू हो गया। अब देखो बिल्कुल करेक्ट निकला है अब, है ना, अब मेरा क्यूमुलेटिव सम एकदम करेक्ट निकला है, ठीक है। तो क्यूमुलेटिव सम जब मेरा टू निकला तो मैं फिर से वही चेक करूँगा कि क्या भाई, और सही बात है, देखो क्यूमुलेटिव सम टू ही है इतने का, कुछ गलत नहीं निकाल रहे हैं, बिल्कुल सही निकाल रहे हैं। ये टू है, अब देखो ध्यान देना, टू मेरा क्यूमुलेटिव सम है माइनस मेरा टारगेट क्या है, टू ही है, ठीक है, टारगेट मेरा टू है तो आंसर आ गया जीरो। तो मैं मैप पे जीरो चेक कर रहा हूँ कि भाई जीरो प्रेजेंट है क्या, तो मैंने बोला यस जीरो प्रेजेंट, एक बार मैंने जीरो को देख रखा है। तो पता है इसका मतलब क्या हुआ, ध्यान देना, इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ से यहाँ तक का सम जो है ना वो टारगेट के बराबर रहा होगा, क्योंकि देखो स्टार्टिंग में क्यूमुलेटिव सम जीरो था यहाँ पर, फिर मैंने इसको ऐड किया, फिर इसको ऐड किया, तो क्यूमुलेटिव सम कितना हो गया, दो हो गया, मतलब इतने का सम दो रहा होगा। और सही बात है, इतने का सम दो ही है, ये रहा देखो, है ना। बहुत ही क्रूशियल और क्रिटिकल पार्ट था ये आपके पूरे प्रॉब्लम का, ये वाला पार्ट, ठीक है, समझ में आ गया। तो मैंने अपने रिजल्ट में एक और वन ऐड कर दिया, और वो सब अरे कौन है, वो सब अरे ये मिला मुझे, है ना, इसका सम देखो टारगेट के बराबर है, ठीक है। सिमिलरली फिर रो यहाँ पर आगे जाएगा, है ना, तो मेरा क्यूमुलेटिव सम इस बार क्या आएगा वो देखो, फिर से समझना कि मैट्रिक्स रो कॉमा जे क्या वैल्यू क्या है, वन है, ठीक है, वन है, बट ये वन किसका सम है, इतने का सम है, राइट। तो मुझे क्या करना है, इसको माइनस करना है, यानी कि start row start column minus one वाले एलिमेंट, वन माइनस जीरो वन आ गया, ठीक है। तो मेरा ऑलरेडी कितना था क्यूमुलेटिव सम, दो था, उसमें अभी वन ऐड हुआ तो मेरा क्यूमुलेटिव सम तीन आ गया। और सही बात है, देखो इतने का क्यूमुलेटिव सम तीन है, ये रहा ऊपर से नीचे का सम तीन है, ठीक है। तो तीन आया, तीन माइनस टारगेट वन, क्या मैंने पास्ट में वन देखा है? यस, मैंने पास्ट में वन देखा, ये रहा, और एक बार देखा है तो रिजल्ट में एक ऐड कर दिया, ठीक है। और अभी क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी, और सही बात है देखो ये कौन सा सब एरे निकल के आ गया, ये वाला निकल के आ गया, देखो ध्यान देना, ये वाला निकल के आ गया। क्यों? क्योंकि देखो क्यूमुलेटिव सम यहाँ पर ज़ीरो था, ठीक है, फिर वन हुआ, फिर टू हुआ, फिर यहाँ पर थ्री हो गया। तो देखो यहाँ से यहाँ तक का सम वन है और यहाँ से यहाँ तक का सम तीन है, तो पक्का इसे बीच का सम दो रहा होगा, राइट। इतने तक का सम दो रहा होगा, तभी तो ये वन था, फिर दो हुआ, तभी तो यहाँ पर तीन बन गया टोटल, ठीक है। फिर से यहाँ क्लीन करके दिखा देता हूँ आपको मैं क्या बोल रहा हूँ कि ऊपर क्यूमुलेटिव सम ज़ीरो था, यहाँ पर यहाँ तक का सम वन आया, ठीक है, और क्यूमुलेटिव सम से लेकर यहाँ तक का सम तीन आया, मतलब पक्का बीच का सम दो रहा होगा, राइट। तो मतलब ये वाला सब अरे पकड़ा गया हमारा, आंसर में एक और वन आ गया, ठीक है। बस सेम चीज़ आपको फॉलो करना है और आगे करोगे तो आपको सारे के सारे सब अरेज आपको मिल जाएंगे जिनका सम टारगेट के बराबर है, ठीक है। इसीलिए मैंने आपको ना ये 560 वाला पहले बताया, क्योंकि वहाँ पर आपको ये समझना ज़रूरी था, हर एक चीज़ का रीज़न पता होना चाहिए था, तब जाके ये सिंपली बन गया आपसे, ठीक है। लेकिन हाँ याद रखना ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और जेन्युइनली ये काफ़ी टफ भी है, I totally agree, क्योंकि इतना दिमाग नहीं आता है जनरली किसी के मन में कि हाँ हॉरिजॉन्टली वो निकाल लेंगे, क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल क्यूमुलेटिव सम निकाल लेंगे, फिर उसका और वर्टिकली उसको ट्रैवल करेंगे और फाइव Leetcode 560 वाला कंसेप्ट लगा देंगे, ठीक है। टफ है बट ऐसे और भी क्वेश्चंस हैं, जैसे कडेंस एल्गोरिदम है ना, वो वन डी अरे में तो आपको आता ही होगा लगाना, तो टू डी अरे में भी कडेंस एल्गोरिदम लगाने का एक तरीका होता है, ठीक है। तो वो एक सिमिलर क्वेश्चन हो गया कि टू डी अरे का वन डी अरे का दिमाग टू डी अरे में लगाया गया, ये भी उसी तरह का क्वेश्चन है, वन डी अरे का दिमाग टू डी अरे में लगाया गया, ठीक है। तो नहीं भी बन पाया होगा अगर आपसे इस अप्रोच से तो टोटली फाइन है, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, डिप्रेस नहीं होना है, आपने सीख लिया एटलीस्ट यहाँ पर कि एक वन डी अरे का कंसेप्ट टू डी अरे में हमने कैसे लगाया, ठीक है। और काफ़ी अच्छा है और ड्राई रन करने में अलग ही मज़ा है इसका, राइट। इसीलिए मैंने पूरा ड्राई रन किया और मैं तो सजेस्ट करूँगा आप भी एक एग्जाम्पल ड्राई रन खुद से करो कोड को देख के, ठीक है। तो चलो कोड करते हैं और बिल्कुल जो सिखाया ना लाइन बाय लाइन वैसे ही बताऊँगा कोड भी, कि एक स्टार्टिंग कॉलम होगा, जे जो है स्टार्टिंग कॉलम से लेकर एंड तक जाएगा और रो ऊपर से नीचे जाएगा, और हमें बस वही सेम दिमाग लगाना है Leetcode 560 वाला। तो चलो कोड करते हैं और इसको ख़त्म करते हैं। तो चलो इसका कोड स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल जैसे बताया वैसे ही। मैंने सबसे पहले आपको बोल दिया था, चलो पहले तो ये निकाल लेते हैं कि कितने रोज़ हैं हमारे पास। Matrix dot size int columns कितने हैं, मैट्रिक्स ज़ीरो डॉट साइज, ठीक है। सबसे पहले मैंने क्या बोला, first take row wise, row wise cumulative sum, right. और इसका क्या फ़ायदा वो भी आपने देख लिया था। तो int row is equal to zero, row, row is less than rows, row plus plus, for int column is equal to one से स्टार्ट करेंगे। क्यों? क्योंकि जीरोथ वाला जो कॉलम है वो तो उसका सम तो वही रहेगा ना, क्योंकि उसके पीछे कोई एलिमेंट्स है ही नहीं, ठीक है। Column is less than cols, column plus plus, ठीक है। तो हर रो का अब हम क्यूमुलेटिव सम आराम से निकाल सकते हैं। मैट्रिक्स ऑफ जो भी रो की वैल्यू है, कॉलम की वैल्यू है, plus is equal to matrix of row comma column minus one, यानी कि जस्ट प्रीवियस वाला जो एलिमेंट था। तो ये मैंने रो वाइज निकाल दिया cumulative sum. Now you need to find the number of sub arrays with sum is equal to is equal to target, है ना, यानी कि Leetcode 560 वाला दिमाग लगाना है, ठीक है। किस डायरेक्शन में? डाउनवर्ड्स डायरेक्शन में, क्योंकि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में तो हमने निकाल लिया ना सम, ये रहा क्यूमुलेटिव सम, डाउनवर्ड्स मूव करते करते डाउनवर्ड्स डायरेक्शन में, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। Int result is equal to zero ले लेते हैं। अब फॉर इंट, अब याद करो मैंने बोला था स्टार्टिंग कॉलम एक होगा, राइट, तो उसका नाम देता हूँ स्टार्ट कॉलम। यहाँ से फिक्स होगा, ये फिक्स कॉलम होगा, जीरो से स्टार्ट होगा, ठीक है। और स्टार्टिंग कॉलम मेरा एन तक चलेगा, मतलब सॉरी कॉल्स तक चलेगा, स्टार्टिंग कॉलम प्लस प्लस, ये मेरा स्टार्टिंग कॉलम हो गया। और मैंने बोला था कि एक, एक column J matrix J pointer लेंगे, जे इज इक्वल टू, जो कि स्टार्टिंग कॉलम से स्टार्ट होगा, J is less than cols तक जाएगा, ठीक है, और जे प्लस प्लस होगा, राइट। ये तो आपको पता ही होगा, है ना। अब जैसे ही फिक्स हो गया, अब मुझे क्या करना है, बस नीचे डायरेक्शन में मूव करना है। तो नीचे डायरेक्शन में कैसे मूव करोगे, एक रो नाम का वेरिएबल मैंने लिया था, ठीक है। तो उससे प-, अब मुझे क्या करना है, नीचे डायरेक्शन में मूव कर करके ये वाला कंसेप्ट लगाना है, Leetcode नंबर 560 वाला, ठीक है। तो उसके लिए आपको याद होगा क्या लिया था हमने, अनऑर्डर्ड मैप लिया था, अनऑर्डर्ड मैप ले लिया था, इंट कॉमा इंट एम पी ले लिया था, और एम पी में हमने इंसर्ट कर दिया था, एम पी डॉट इंसर्ट, कि भाई ज़ीरो क्यूमुलेटिव सम तो मेरे पास ऑलरेडी है, उसका काउंट 1 है, है ना, क्योंकि स्टार्टिंग में मेरा क्यूमुलेटिव सम मेरा ज़ीरो रहने वाला है। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, for int row is equal to, याद करो ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे फिर नीचे की तरफ मूव करेंगे, right, row is less than rows, row plus plus, ठीक है। अब देखना cumulative sum plus is equal to कौन सा मैट्रिक्स है, मैट्रिक्स ऑफ रो कॉमा जो भी मेरा करंट कॉलम है, ठीक है। लेकिन मैंने क्या बोला था कि अगर आप आगे जब आपका, जब आपका स्टार्ट कॉलम ज़ीरो ना हो, मतलब स्टार्ट कॉलम ही अब आगे बढ़ चुका है, तो उसके जस्ट पहले वाले तक के वैल्यू को माइनस करना पड़ेगा ना। ये मैंने आपको अच्छे से समझाया था, ये चीज़ पर ज़रूर से ध्यान देना, ठीक है। तो स्टार्ट मैट्रिक्स रो, अ, कॉमा जो भी जे है उसमें क्या करेंगे, माइनस करेंगे किसको, अगर, लेकिन तब माइनस करेंगे जब स्टार्ट कॉलम ना ग्रेटर देन ज़ीरो हो, ठीक है। अगर ग्रेटर देन ज़ीरो हुआ तो मैं मैट्रिक्स ऑफ, देखना ध्यान देना, सेम रो की वैल्यू होनी चाहिए और स्टार्ट कॉलम जो भी रहा होगा मेरा, है ना, माइनस वन करेंगे, है ना, उसके जस्ट पहले तक के वैल्यू को माइनस कर देंगे, तभी मेरा करंट, अ, सब अरे का, अ, करेक्ट वैल्यू आ पाएगा, ठीक है।
और अगर ऐसा नहीं है तो कोई बात नहीं, यहाँ पर ज़ीरो भेज देंगे, माइनस ज़ीरो करेंगे तो कोई असर ही नहीं पड़ेगा, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था, सबसे क्रिटिकल पार्ट था ये, ठीक है। अब अब बस सेम है यार, वही पुराना code M P dot find cumulative sum minus जो भी मेरा टारगेट है, क्या ये हमारे मैप में है, is not equal to M P dot end, अगर है तो बहुत बढ़िया बात है, result plus is equal to M P of current sum minus target, और क्या, दैट्स इट. और बस उसकी वैल्यू मैप में बढ़ा दो, एम पी ऑफ जो भी क्यूमुलेटिव सम है मेरा अभी, है ना, प्लस प्लस कर दिया, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है, आई टोटली अग्री कि ये टफ है इतना सोच पाना, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट कैटेगरी है ये। क्या कैटेगरी है? वन डी अरे में जो दिमाग लगाया जाता है उसको टू डी अरे में लगा पाना, है ना, ये उसकी कैटेगरी है। इस कैटेगरी के एक और क्वेश्चन मैंने आपको बताया, cadence algorithm two D array में भी लगा सकते हो, तो वो भी आप प्रैक्टिस ज़रूर करना और देखना कि कैसे कर सकते हैं। सबमिट करते हैं, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आपको क्लियर कट दिख रहा होगा, जितने फॉर लूप है, यहाँ पर कॉलम टाइम चल रहा है, कॉलम टाइम एन स्क्वायर हो गया, ठीक है, और अंदर चल रहा है यहाँ पर रो टाइम, तो N square into M, row और कॉलम का जो भी है, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी समझ में आ गया होगा। और यहाँ पर मैप्स में फाइंड कर रहे हैं तो ओ ऑफ वन है क्योंकि अनऑर्डर्ड मैप है मेरा, ठीक है, और स्पेस हम ले रहे हैं ना, ओ ऑफ एन स्पेस ले रहे हैं, ओ ऑफ रो स्पेस ले रहे हैं, क्योंकि देखो अनऑर्डर्ड मैप में डाल रहे हैं एलिमेंट्स को, ठीक है। तो I hope I was able to help. कोई भी डाउट होता होता है raise in the comment section, I try to help you out. See you in the next video, thank you.